नमस्कार, आज मैं बना रही हूँ सिंघाड़े के आटे की रोटियाँ बिना बेले, बिना आटा लगाए। ये मैंने लिया है सिंघाड़े का आटा, दो नॉर्मल बॉईल किए हुए आलू, काली मिर्च, नमक, अदरक और हरी मिर्च। सेम वही पकौड़ी वाली चीज़ें हैं, घी रोटियों पे लगाने के लिए। इसका मैं बना लेती हूँ एक घोल। ये पकौड़ी से कुछ ज़्यादा गाढ़ा होता है। देखिए, इस तरह से लगाना है, इसको ज़्यादा पतला नहीं करना है। इधर मैंने नॉन स्टिक तवा चढ़ा दिया है, आप नॉर्मल तवे पे भी बना सकते हो। इस पर मैं लगा देती हूँ घी। घी या तेल आप अपने अनुसार लगा सकते हो। इस पर मैं डाल देती हूँ वो बेटर जो मैंने तैयार किया है। इसकी रोटियाँ ज़्यादा थोड़ी मोटी अच्छी लगती है, पतली पतली रोटियाँ इसकी ज़्यादा अच्छी नहीं लगती है, इसलिए मैं इस पर चार पांच बार बैटर डाल देती हूँ और इसको फैला देती हूँ। देखिए इतनी मोटी सी रोटी हो गई है मेरी। ये खाने में बहुत अच्छी लगती है। नॉर्मल आप एक आलू के साथ में चौक के खा सकते हो, क्योंकि आज फास्ट है तो आप वैसे तो सब्ज़ी खा नहीं सकते। तो नॉर्मल घी में मैंने एक टमाटर डाल के आलू की सब्ज़ी बनाई है, देखिए। और आराम से ये पलटी जा सकती है। देखिए कितनी सुनहरी वो कितनी अच्छी हुई है। दोनों तरफ से लगा दिया है मैंने घी। आप चाहो तो तेल में भी इसको बना सकते हो, पर घी में ये ज़्यादा अच्छी लगती है। ये नुकसान भी नहीं करती है और खाने में भी अच्छी लगती है। आप चाहे पकौड़ी खाओ चाहे रोटियाँ। देखिए मैंने आपको दोनों तरीका बता दिया है। मेरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.